प्रश्नावली चार दशमलव दो, प्रश्न संख्या एक। पहले चर को पृथक करने वाला चरण बनाइए और फिर समीकरण को हल कीजिए। इस सवाल में हमें सबसे पहले चर को अलग करना है। चर क्या होता है? समीकरण दिया हुआ है x घटा एक बराबर ज़ीरो। तो इस समीकरण में x एक चर है, हमें इस चर को अलग करना है और फिर समीकरण को हल करना है। अलग करने के लिए मतलब ये है कि हम यहाँ से धीरे धीरे इस साइड में जो बाईं तरफ जो x के साथ पड़ा हुआ है उसको हटाएंगे और इधर सिर्फ x को ही रखेंगे और इसके साथ जो कुछ संख्या है उस संख्या को हम धीरे धीरे करके वहाँ से हटा देंगे। तो यहाँ पर सिर्फ x बचेगा, यानी सिर्फ चर बचेगा और फिर हमने उस समीकरण को हल करना है। पहला सवाल है x घटा एक बराबर ज़ीरो। इस समीकरण में x एक चर है, इसके साथ में यहाँ पर माइनस घटा का एक है। हमें इस घटा के एक को यहाँ से अलग करना है, हटाना है और सिर्फ चर को ही यहाँ पर रखना है। तो हम क्या करेंगे, दोनों तरफ एक जोड़ने पर इस समीकरण में दोनों तरफ एक जोड़ेंगे। एक जोड़ने पर x घटा एक है यहाँ पर, इसमें एक जोड़ दिया, बराबर है ज़ीरो था, ज़ीरो में भी हमने एक जोड़ दिया, क्योंकि समीकरण के अंदर बायां पक्ष और दायां पक्ष होते हैं। उन दोनों साइड में अगर हम किसी एक साइड में एक जोड़ते हैं, दूसरी साइड भी एक जोड़ते हैं, तो समीकरण में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सीधे सिंपल अर्थ में समझा जाए तो अगर हम किसी समीकरण के दोनों पक्षों में, बाएं पक्ष और दाएं पक्ष में कोई एक समान संख्या जोड़ें, एक समान संख्या घटाएं या दोनों तरफ एक समान संख्या से गुणा करें या भाग करें, तो उस समीकरण में कोई भी फर्क नहीं पड़ता, वो समीकरण वैसे का वैसा रहता है। तो हमने सिर्फ क्या किया, यहाँ पर दोनों तरफ एक को जोड़ा है, तो दोनों तरफ एक जोड़ने पर समीकरण में x माइनस एक, इस साइड में बाएं पक्ष में हमने एक जोड़ दिया, बराबर इधर दाएं पक्ष में जीरो था, इसके अंदर भी एक जोड़ दिया। इसको आगे हल करेंगे, X घटा एक जमा एक, एक जमा का और एक घटा का, यहाँ से बचेगा हमारे पास सिर्फ x बराबर जीरो जमा एक, जीरो में एक जोड़ेंगे तो एक आएगा। तो यही हमारा इस समीकरण का हल हो जाएगा। इसमें हमने चर को अलग कर दिया, यहाँ पर चर के साथ में घटा का एक पड़ा था, उसको हमने यहाँ से हटा करके x को बिल्कुल अलग कर दिया है। तो यही हमारे इस, इस समीकरण का हल होगा। दूसरा भाग है x जमा एक बराबर जीरो। यहाँ पर x चर के साथ एक है, हमें इस चर को अलग करने के लिए इस एक को यहाँ से हटाना होगा। तो हम दोनों तरफ एक घटाएंगे। X जमा एक, बाएं पक्ष में x जमा एक था उसमें से एक घटा दिया, बराबर दाएं पक्ष में है जीरो, उससे भी हमने एक घटा दिया। तो ये हो जाएगा x जमा एक घटा एक, एक जमा का एक, एक घटा का एक, तो ये यहाँ से कट जाएगा, यहाँ बचेगा x बराबर जीरो घटा एक घटा का एक। तो ये इस समीकरण का हल हो जाएगा। अगला पार्ट है x घटा एक बराबर पाँच। यहाँ पर चर के साथ में घटा का एक पड़ा है, तो इस घटा के एक को यहाँ से हटाना है, तभी हम x को चर को अलग कर पाएंगे। तो यहाँ पर एक घटा का दिया हुआ है तो हम यहाँ पर एक दोनों तरफ जोड़ेंगे। तो दोनों तरफ एक जोड़ने पर इस समीकरण में बाएं पक्ष में, बायां पक्ष है x घटा एक, उसमें एक जोड़ेंगे और यही इधर करेंगे दाएं पक्ष में। हमने बाएं पक्ष में एक जोड़ा है तो दाएं पक्ष के अंदर भी एक जोड़ेंगे। दोनों तरफ समान संख्या घटाएंगे, समान संख्या जोड़ेंगे। घटा का एक और जमा का एक, ये कट जाएगा, x बचेगा यहाँ पर पाँच जमा एक छः। तो यहाँ पर x अकेला बच गया, उसको हमने संख्या से अलग कर दिया, तो x का मान हो जाएगा छः। ये इस समीकरण का हल होगा। अगला है x जमा छः बराबर दो। यहाँ पर x के साथ छः है, चर है उसके साथ में छः है। इस समीकरण के बाएं पक्ष में x जमा छः है, उसके साथ में x के साथ में छः है। हमें यहाँ से छः को हटाना है, तो यहाँ पर जमा का छः है तो हम घटाएंगे दोनों तरफ छः घटाने पर समीकरण के बाएँ पक्ष में है x जमा छः, उसमें से छः घटा दिया, बराबर का निशान, दाएँ पक्ष में दो था, उसके अंदर से भी उतना ही घटाएँगे जितना हमने बाएँ पक्ष में से घटाया है। X जमा छः घटा छः ये आपस में कट जाएगा, यहाँ बचेगा सिर्फ x बराबर दो में से गया छः, ये बचेगा घटा का चार। दो में से छः को घटाएँगे हम तो घटा का चार बचेगा। ये इस समीकरण का हल होगा। अगला पार्ट, y घटा चार बराबर है माइनस सात, y घटा चार बराबर माइनस सात। यहाँ पर जो चर है वो y है और उसके साथ में है घटा का चार। हमें इस चार को यहाँ से हटा करके y को अलग करना है। तो दोनों तरफ, दोनों तरफ का मतलब है बाएँ पक्ष और दाएँ पक्ष, चार जोड़ने पर इस समीकरण के बाएँ पक्ष में हमने चार जोड़ दिया और दाएँ पक्ष के अंदर भी चार जोड़ दिया। ये चार जमा का चार घटा का, ये बचेगा y बराबर घटा का सात जमा का चार, ये बचेगा एक जमा है और एक घटा है तो घटेगा। सात में से चार गया तीन, सात है जो उसका निशान है घटा का, तो घटा का तीन बचेगा। ये इस समीकरण का हल हो जाएगा। अगला पार्ट है y घटा चार बराबर चार। यहाँ पर इस समीकरण के बाएँ पक्ष में y घटा चार है तो चर y के साथ में घटा का चार है। हमें y को अलग करना है, पृथक बने अलग। तो यहाँ पर y को अलग करने के लिए हमें इस चार को यहाँ से हटाना होगा, घटा के चार को। तो हम दोनों तरफ चार जोड़ेंगे। इस समीकरण के दोनों पक्षों में चार जोड़ने पर दोनों पक्षों में जोड़ेंगे, एक पक्ष में नहीं। अगर एक पक्ष में जोड़ेंगे, एक को छोड़ देंगे तो समीकरण है वो बराबर नहीं रहेगा। तो जो हमें जोड़ना है या घटाना है वो दोनों पक्षों में होगा, बाएँ पक्ष में भी और दाएँ पक्ष में भी। तो यहाँ पर y घटा चार जो बायां पक्ष है उसमें हमने चार जोड़ दिया और यही काम करेंगे हम दाईं तरफ। दाईं तरफ चार है, उसके अंदर भी चार जोड़ेंगे। ये चार जमा का और चार घटा का ये कट जाएगा, y बचेगा, y बराबर चार जमा चार आठ। तो ये इस समीकरण का हल हो जाएगा। नेक्स्ट है y जमा चार बराबर चार। यहाँ पर इस समीकरण में चर y के साथ जमा का चार है, तो हम इस जमा के चार को हटाने के लिए, इसको ख़त्म करने के लिए इसके अंदर घटा का चार जोड़ना पड़ेगा। तो दोनों तरफ, दोनों पक्षों में या दोनों तरफ घटा चार जोड़ने पर या चार घटाने पर एक ही बात है। दोनों तरफ घटा चार जोड़ने पर या चार घटाने पर, दोनों तरफ लिख सकते हैं, दोनों तरह से। तो यहाँ हो जाएगा y जमा चार, इसमें माइनस चार हमने जोड़ दिया, बराबर इधर भी चार के अंदर भी माइनस चार को जोड़ेंगे या चार को घटाएंगे, एक ही बात है। माइनस चार जोड़ना या चार घटाना, कैसे भी लिख सकते हैं। यहाँ से ये कट जाएगा, y बचेगा, y बराबर चार में से गया चार, जीरो। तो y का मान जीरो, इस समीकरण का हल हो जाएगा y बराबर जीरो। एच y जमा चार बराबर माइनस चार, यहाँ पर y चर के साथ में जमा का चार है, तो यहाँ से चार को ख़त्म करना पड़ेगा। दोनों पक्षों में में से हम चार को घटाएंगे, दोनों तरफ या दोनों पक्षों में चार घटाने पर, यहाँ ये भी लिख सकते हैं दोनों तरफ घटा के चार जोड़ने पर, एक ही बात है। बायां पक्ष है y जमा चार, इसमें से चार हमने घटा दिया बराबर, दायां पक्ष है घटा के चार, उसमें से भी हमने चार घटा दिया, ये कट जाएगा, y बराबर हो जाएगा घटा के चार और घटा के चार, दोनों संख्याएं घटा की हैं, दोनों संख्याएं घटा में है तो जुड़ जाती हैं, घटा घटा है दोनों जुड़ जाएंगी और निशान रहेगा घटा का, क्योंकि दोनों ही संख्याएं घटा हैं, तो घटा के चार और घटा के चार हो जाएगा घटा के आठ, तो y बराबर घटा आठ।
ये इस समीकरण का हल हो जाएगा। सवाल नंबर दो, पहले चर को पृथक करने के लिए प्रयोग किए जाने वाले चरण को बताइए और फिर समीकरण को हल कीजिए। पहला है तीन एल बराबर बयालीस। तो यहाँ पर हमें पहले चर को अलग करना है। यहाँ पर हमारा चर है एल, एल को अलग करना और फिर समीकरण को हल करना पहले सवाल की तरह है बिल्कुल। तो आइए करते हैं इसको। यहाँ पर एल के साथ तीन है, गुणा में है, तो तीन को यहाँ से हटाने के लिए हमें इसको तीन से भाग करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर ये गुणा में है तो इसको हटाने के लिए हमें भाग करना पड़ेगा। अगर ये जमा में होता तो हमें घटाना पड़ता और घटा में होता तो हम जोड़ते, लेकिन ये यहाँ पर गुणा में है, इसलिए इसको यहाँ से ख़त्म करने के लिए, हटाने के लिए हमें इसको तीन से भाग करना पड़ेगा। तो दोनों तरफ तीन से भाग करने पर भाग करेंगे इसको, तीन एल को भाग कर दिया हमने, भाग का मतलब उसको बटे एल, माफ़ करना, तीन से भाग करने पर इसको हमने तीन से भाग किया, बराबर दायां पक्ष है वहाँ पर बयालीस है, बयालीस को भी तीन से भाग करेंगे, क्योंकि हमें अगर इधर तीन से भाग किया है तो इधर भी तीन से भाग करना पड़ेगा, नहीं तो हमारा समीकरण है वो बराबर नहीं रहेगा। इसको आगे हल करेंगे, तीन एल को तीन से भाग दिया तो तीन से यहाँ तीन कट जाएगा, यहाँ बचेगा एल बराबर बयालीस को तीन से भाग दिया, ये कट के आ जाएगा हमारा चौदह, चौदह तीन बयालीस, तो ये एल का मान हो जाएगा। ये इस समीकरण का हल होगा। दूसरा है बी बटा दो बराबर छः। यहाँ पर बी जो चर है उसको दो से भाग किया हुआ है, तो इस दो को हटाने के लिए, इस बी को अलग करने के लिए हमें यहाँ पर दो से गुणा करना पड़ेगा दोनों पक्षों को। यहाँ लिखेंगे दोनों तरफ दो से गुणा करने पर, क्योंकि यहाँ पर भाग में है तो गुणा करेंगे।
तो b बायां पक्ष है b बटा दो, इसको हमने गुणा कर दिया दो से, बराबर का निशान, दाएँ पक्ष में छः है, उसको भी हम दो से गुणा करेंगे, दोनों तरफ एक जैसी संख्या से गुणा करेंगे। यहाँ से दो से दो कट जाएगा, यहाँ बचेगा b बराबर छः को गुणा की दो से छः दूनी बारह, तो यहाँ पर b का मान ये समीकरण का हल हो जाएगा बारह। तीसरा p बटे सात बराबर चार, यहाँ p को सात से भाग किया हुआ है, तो सात को ख़त्म करने के लिए हम दोनों तरफ क्या करेंगे, सात से गुणा, बिल्कुल ऊपर वाले सवाल की तरह दोनों तरफ सात से गुणा करने पर बायां पक्ष है p बटा सात, उसको हमने सात से गुणा कर दिया। वही काम करेंगे हम दाईं तरफ, चार को भी सात से गुणा करेंगे, ये हो जाएगा सात से सात कट जाएगा, इधर बचेगा बाएँ पक्ष में p, दायां पक्ष है चार गुणा सात, चार सात अट्ठाईस, तो ये हमारा p का मान आ जाएगा अट्ठाईस। इसके बाद है अगला पार्ट चार एक्स बराबर पच्चीस। यहाँ पर चर के साथ में चार है, उस चार को यहाँ से ख़त्म करने के लिए चार इसके साथ गुणा में है, तो इसको यहाँ से ख़त्म करने के लिए हमको दोनों तरफ चार से भाग करना पड़ेगा, क्योंकि भाग करने से ये यहाँ से हटेगा। तो दोनों तरफ चार से भाग करने पर, क्योंकि चार गुणा में है, अगर भाग में होता तो गुणा करते, और गुणा में है तो भाग करना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा चार एक्स, इसको भाग कर दिया हमने चार से, दाएँ पक्ष में भी वही करेंगे, पच्चीस को चार से भाग, तो ये हमारा हो जाएगा चार से चार कट जाएगा, एक्स बराबर पच्चीस बटे चार, तो ये हमारा समीकरण का हल हो जाएगा। अगला पार्ट है ई, आठ वाई बराबर छत्तीस, यहाँ वाई के चर के साथ में आठ है, तो इसमें आठ को हमें यहाँ से ख़त्म करना है, तो दोनों तरफ आठ से भाग करेंगे, क्योंकि आठ यहाँ पर गुणा में है, तो दोनों तरफ आठ से भाग करने पर इस समीकरण के दोनों पक्षों को आठ से भाग करेंगे। आठ वाई है बायां पक्ष, इसको हमने आठ से भाग कर दिया। इधर दाएँ पक्ष छत्तीस को भी आठ से भाग करेंगे तो ये आएगा आठ से आठ कट जाएगा, वाई बराबर हो जाएगा छत्तीस को आठ से भाग देंगे तो छत्तीस बटे आठ रहेगा। इसको हम आगे थोड़ा काट सकते हैं, चार से काट देंगे, चार नीमे छत्तीस और चार दूनी आठ, तो यहाँ से y का मान हो जाएगा नौ बटे दो। ये इस समीकरण का हल होगा। एफ है जेड बटे तीन बराबर है पाँच बटे चार। यहाँ पर जेड को तीन से भाग किया हुआ है तो हम दोनों तरफ तीन से गुणा करेंगे, क्योंकि यहाँ पर तीन से भाग किया हुआ समीकरण के अंदर, तो हमें इस तीन से गुणा करना पड़ेगा, तभी यहाँ से तीन खत्म होगा। ये हो जाएगा जेड बटा तीन, इसको तीन से गुणा कर दिया बराबर दायां पक्ष है पाँच बटा चार, उसको भी तीन से गुणा करेंगे, तीन से तीन कट जाएगा, यहाँ बचेगा जेड बाएँ पक्ष में, दाएँ पक्ष में है पाँच बटे चार गुणा तीन, तो ये हो जाएगा पंद्रह बटे चार, पाँच गुणा तीन पंद्रह बटे चार। कोई संख्या यहाँ पे कट नहीं रही तो हम गुणा कर देंगे, पंद्रह बटे चार। अगला है ए बटा पाँच बराबर सात बटे पंद्रह। यहाँ पर चर ए को पाँच से भाग किया हुआ है, तो दोनों तरफ ऊपर वाले सवाल की तरह ये दोनों तरफ पाँच से गुणा करने पर भाग गुणा करेंगे, ए बटा पाँच गुणा पाँच, दाएँ पक्ष को भी पाँच से गुणा करेंगे, पाँच से पाँच कट जाएगा, ए बराबर इधर है पाँच, नीचे है पंद्रह, पाँच से काट देंगे, पाँच तीन पंद्रह, सात बटे तीन, ए हो जाएगा सात बटे तीन। अगला पार्ट है बीस टी बराबर है माइनस के दस। यहाँ पर टी है जो उसके साथ बीस की गुणा है, तो इसको ख़त्म करने के लिए हमें बीस से भाग करना पड़ेगा, तो दोनों तरफ बीस से भाग करने पर। बीस टी को हमने बाएँ पक्ष को बीस से भाग कर दिया। इसी प्रकार दायां पक्ष है उसको भी बीस से भाग करेंगे। बीस से बीस कट जाएगा, टी आ जाएगा हमारे पास बराबर दस से भाग करेंगे, दस को बीस से भाग करेंगे तो दस से कम दस और दस दूनी बीस, तो घटा का एक बटा दो, तो टी का जो मान है वो घटा के एक बटा दो हो जाएगा। प्रश्न संख्या तीन, चर को पृथक करने के लिए जो आप चरण प्रयोग करेंगे उसे बताइए और फिर समीकरण को हल कीजिए। बिल्कुल दूसरे सवाल की तरह है। यहाँ पर जो बायां पक्ष है उसमें है तीन एन घटा दो, तो चर के साथ में एक तो तीन है और एक घटा के दो है, तो हम सबसे पहले घटा के दो को हटाएँगे और फिर उसके बाद तीन को हटाएँगे। तो घटा का जो दो है वो घटा में है, तो यहाँ पर दोनों तरफ दो जोड़ेंगे, उससे हमारा ये वाला जो भाग है घटा दो ही हट जाएगा। फिर बचेगा यहाँ पर एन के साथ तीन जो भाग में है। फिर हम दोनों पक्षों को तीन से जो गुणा है, तीन जो साथ में है वो गुणा में है, फिर दोनों पक्षों को तीन से भाग करेंगे तो वहाँ से फिर ये तीन हट जाएगा और एन बच जाएगा। तो पहला चरण है जो चरण एक है, दोनों तरफ दो जोड़ने पर। जोड़ेंगे तीन एन घटा दो जमा दो, दाएँ पक्ष में भी दो जोड़ देंगे, छियालीस जमा दो, ये हो जाएगा दो से दो कट जाएगा, तीन एन बराबर छियालीस और दो अड़तालीस। अब हमारे पास है एन के साथ तीन जो गुणा में है, इसको हटाने के लिए दोनों तरफ तीन से भाग करेंगे। तो चरण दो में अगला जो स्टेप होगा जो उसमें हम दोनों तरफ तीन से भाग करने पर।
तीन एन को भाग करेंगे तीन से, इसी प्रकार दाएँ पक्ष में अड़तालीस को भाग करेंगे तीन से, तीन से तीन कट जाएगा, एन बचेगा, एन बराबर अड़तालीस को भाग देंगे तीन से, अड़तालीस को तीन से भाग देने पर आएगा सोलह, क्योंकि सोलह तिया अड़तालीस, एन का मान हो जाएगा सोलह। बी है पाँच एम जमा सात बराबर सत्रह। यहाँ पर बाएँ पक्ष में एम के साथ जमा का सात है और गुणा में पाँच है। पहले सात को हटाएँगे, दोनों तरफ सात घटा करके, फिर पाँच को हटाएँगे, दोनों तरफ पाँच से भाग दे करके। तो चरण एक में दोनों तरफ सात घटाने पर पाँच एम जमा सात में से घटाएँगे सात, दाएँ पक्ष में सत्रह में से घटाएँगे सात, ये सात घटा सात कट जाएगा जीरो, पाँच एम बराबर सत्रह में से गए सात दस। अब यहाँ पर एम के साथ पाँच है, तो अगले चरण में चरण नंबर दो में दोनों तरफ पाँच से भाग देने पर, क्योंकि यहाँ पर पाँच गुणा में है तो भाग देना पड़ेगा, पाँच एम को भाग देंगे पाँच से बटे पाँच बराबर दस को भाग देंगे पाँच से, क्योंकि दोनों तरफ हमें पाँच से भाग देना है। यहाँ से ये कट जाएगा, यहाँ से बचेगा सिर्फ एम, एम बराबर दस को भाग दिया पाँच से, पाँच दूनी दस, दो पे कट जाएगा, तो एम का मान यहाँ से आ जाएगा दो। सी पार्ट है बीस पी बटा तीन बराबर चालीस। यहाँ पर पी के साथ में बीस गुणा में है और तीन भाग में है, तो हम पहले तीन को हटाएँगे और फिर बीस को। तो पहले चरण में चरण नंबर एक में दोनों तरफ तीन से गुणा करने पर, क्योंकि तीन भाग में है, ये पहले चरण में करेंगे हम। बीस पी बटे तीन, इसको गुणा किया तीन से, इधर भी चालीस को गुणा किया तीन से, ये तीन से तीन कट जाएगा। बीस पी बराबर चालीस गुणा तीन, एक सौ बीस। अब हम क्या करेंगे दोनों तरफ, ये हमारा चरण दो हो जाएगा। दोनों तरफ बीस से भाग करने पर, क्योंकि यहाँ बीस पी के साथ गुणा में है तो हमें बीस से भाग करना पड़ेगा, तभी बीस यहाँ से हटेगा। बीस पी को हमने भाग कर दिया बीस से, इधर एक सौ बीस को भी बीस से भाग करना पड़ेगा। ये आ जाएगा बीस से बीस कट जाएगा, पी बराबर जीरो से जीरो कट जाएगा, बारह बटे दो, दो से भाग, दो को बारह को दो से भाग देने पर आएगा छः, दो छके बारह, तो पी का मान यहाँ से हो जाएगा छः। इसके बाद है डी पार्ट, तीन पी बटा दस बराबर है छः। यहाँ पर पी के साथ तीन गुणा है और दस से भाग किया हुआ है। पहले हम दस को हटाएंगे गुणा करके, फिर तीन को हटाएंगे भाग करके। तो चरण नंबर एक में दोनों तरफ दस से भाग करने पर, दस से गुणा करेंगे क्योंकि भाग है तो दस से हमें गुणा करना पड़ेगा, क्योंकि दस यहाँ पर भाग में है, तो गुणा करने से ही दस यहाँ से हटेगा। तीन पी बटा दस, इसको हमने गुणा कर दिया दस से, बराबर दाएं पक्ष में भी छः को गुणा करना पड़ेगा दस से, ये आ जाएगा हमारे पास दस से दस कट जाएगा, तीन पी बराबर छः गुणा दस साठ। अब हमें पी के साथ जो तीन है जो गुणा में है उसको हटाना पड़ेगा, तो तीन को हटाने के लिए हम दोनों तरफ तीन से भाग करेंगे। तो चरण दो में दोनों तरफ तीन से भाग करने पर। भाग करेंगे, तीन पी को हमने भाग कर दिया तीन से, इधर साठ को भी हमने भाग कर दिया तीन से, ये हमारे पास आ जाएगा तीन से तीन कट जाएगा, पी बचेगा, पी बराबर साठ को भाग दिया तीन से, ये आएगा साठ को तीन से भाग देने पर बीस, क्योंकि बीस दिया साठ होता है। तो पी का मान हमारे पास आ जाएगा बीस और यही इस समीकरण का हल होगा। प्रश्न संख्या चार है, निम्नलिखित समीकरणों को हल कीजिए। यहाँ पर हमें समीकरण दिए उसको हल करना है, तो वही विधि अपनाएँगे हम। यहाँ पर चर को पृथक करके हम इसको हल करेंगे। पहला ए है दस पी बराबर सौ, यहाँ पर पी के साथ दस गुणा है तो हमें इस दस को हटाना है, तो दोनों तरफ दस से भाग करने पर, दोनों तरफ दस से भाग करने पर भाग करेंगे। दस पी है, इसको हमने भाग कर दिया दस से, इधर है दाएँ पक्ष में सौ, इसको भी हम भाग करेंगे दस से, दस बटे दस है, दस से दस कट जाएगा तो हमारा इधर बचेगा पी, और सौ को हमने दस से भाग करना है तो ऊपर जीरो से एक जीरो कट जाती है, तो यहाँ बचेगा दस, नीचे बचेगा एक, दस बटा एक, दस को एक से भाग देने पर दस ही आएगा, तो P का मान यहाँ से हो जाएगा दस, ये समीकरण का हल होगा। B है दस पी जमा दस बराबर सौ, यहाँ पर बाएँ पक्ष में P के साथ दस गुणा में भी है और P के साथ दस जमा में भी है, तो पहले इस दस को हटाएंगे, तो यहाँ लिखेंगे दोनों तरफ से दस घटाने पर, क्योंकि यहाँ पर दस है वो जमा में है, घटाएंगे दस पी जमा दस, इसमें से दस घटा दिया, इधर भी सौ में से दस को घटाएंगे, ये आएगा दस में से दस गया जीरो कट जाएगा, दस पी बचेगा खाली यहाँ पर बराबर सौ में से दस गया नब्बे। अब यहाँ पर P के साथ दस है जो गुणा में है, हम दोनों तरफ दस से भाग करने पर यहाँ लिखेंगे दोनों तरफ दस से भाग करने पर, क्योंकि यहाँ पर दस है जो वो p के साथ गुणा है तो हमें भाग करना पड़ेगा। ये हो जाएगा दस पी को दस से भाग कर दिया, इधर नब्बे को हमने दस से भाग कर दिया, दस से दस कट जाएगा, पी बचेगा, नब्बे को भाग दिया दस से, जीरो जीरो काट सकते हैं, नौ बटा एक, नौ को एक से भाग देने पर नौ ही आएगा। सी है पी बटा चार बराबर पाँच, यहाँ पर पी के साथ चार है जो भाग में है, तो हम दोनों तरफ चार से गुणा करेंगे क्योंकि भाग में है। चार से गुणा करने पर गुणा करेंगे, पी बटा चार को हमने चार से गुणा कर दी, दाईं तरफ पाँच है उसको भी चार से गुणा करना पड़ेगा, दोनों तरफ समान संख्या से ही गुणा भाग जोड़ या घटा करते हैं। यहाँ से चार से चार कट जाएगा, पी बचेगा हमारे पास पाँच गुणा चार बीस, तो पी का मान हो जाएगा बीस। ये समीकरण का हल होगा। अगला पार्ट है पी बटे तीन बराबर पाँच, घटा के पी बटा तीन बराबर है पाँच, तो यहाँ पर पी के साथ में तीन भाग में है तो हम गुणा करेंगे दोनों तरफ, दोनों तरफ तीन से गुणा करने पर। गुणा करते हैं, माइनस पी बटा तीन गुणा किया इसको तीन से, दाईं तरफ पाँच है उसको भी गुणा किया तीन से, तो ये हमारे पास आ जाएगा तीन से तीन कट जाएगा, घटा के पी बराबर है पंद्रह। अब यहाँ पर हमारे पास पी है वो घटा का है, इस घटा को यहाँ से हमें हटाना है, तो हम क्या करेंगे, इस घटा को हटाने के लिए दोनों तरफ हम घटा से गुणा कर देंगे, इधर भी और इधर भी। तो हमारे पास दोनों तरफ घटा एक से गुणा करने पर, दोनों तरफ कर रहे हैं हम, इसे समीकरण में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।
और हमारा जो p के साथ घटा है वो हट जाएगा। दोनों तरफ गुणा करने पर ही हमारे पास आ जाएगा, घटा के p को गुणा कर दिया हमने घटा एक से, इधर पंद्रह को भी गुणा कर दिया घटा एक से, तो p गुणा एक, p घटा गुणा घटा हो जाता है जमा, तो p हो जाएगा जमा का। इधर पंद्रह गुणा घटा एक, पंद्रह गुणा एक होगा पंद्रह और साथ में घटा तो घटा के पंद्रह, तो p है जो उसका मान आ जाएगा घटा के पंद्रह। ये इस समीकरण का हल होगा। नेक्स्ट है ई पार्ट, तीन पी बटा चार बराबर छः। यहाँ पर पहले हम सबसे पहले चार को ख़त्म करेंगे, तो दोनों तरफ चार से गुणा करेंगे, दोनों तरफ चार से गुणा करने पर हमारा चार है वो यहाँ से हट जाएगा। ये हो जाएगा तीन पी बटा चार, इसको गुणा कर दिया चार से, इधर दाईं तरफ छः है इसको भी गुणा कर दिया चार से, चार से चार कट जाएगा, तीन पी बराबर छः गुणा चार चौबीस। अब हमारे पास पी के साथ तीन है, तो दोनों तरफ तीन से भाग करने पर तीन से भाग करने पर भाग करेंगे तीन पी को तीन से, इधर चौबीस को भाग करेंगे तीन से, तो ये हमारे पास कट के आ जाएगा पी बराबर चौबीस बटा तीन, ये आएगा आठ, तीन आठे चौबीस, तो पी का जो मान है वो हो जाएगा आठ। इसके बाद है नेक्स्ट, तीन एस बराबर है माइनस नौ। यहाँ पर हमें एस के साथ में तीन है, इसको हटाना है यहाँ से, तो दोनों तरफ तीन से भाग करने पर भाग करेंगे इसको, तीन एस बटे तीन बराबर घटा के नौ बटे तीन, ये कट जाएगा, हमारे पास एस का मान आ जाएगा नौ बटा तीन, घटा का नौ को तीन से भाग देंगे तो तीन तिया नौ, तीन पे जाएगा तो एस का मान आ जाएगा घटा के तीन। इसके बाद अगला तीन एस जमा बारह बराबर है जीरो, इसको हल करेंगे, दोनों तरफ बारह को पहले घटाएंगे, दोनों तरफ बारह घटाने पर तीन एस जमा बारह में से घटा दिया बारह, इधर है ज़ीरो, इसमें से घटा दिया बारह, ये बचेगा, कट जाएगा तीन एस बराबर ज़ीरो में से गए बारह घटाने पर तो घटा के बारह बचेगा। अब इसको दोनों तरफ़ तीन से भाग करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर तीन एस के साथ अभी गुणा में है, तो उसको हटाने के लिए दोनों तरफ़ तीन से भाग करने पर ये हो जाएगा तीन एस बटे में तीन बराबर घटा के बारह बटे तीन, ये कट जाएगा। एस बराबर बारह को भाग दिया तीन से, तीन चौके बारह, साथ में है घटा, तो घटा के चार, ये इसका हल हो जाएगा। आगे है तीन एस बराबर ज़ीरो। अब यहाँ पर एस चर के साथ सिर्फ तीन है, तो दोनों तरफ तीन से भाग करने पर, क्योंकि यहाँ पर गुणा में है, जो तीन है वो चर एस के साथ गुणा है, तो हम यहाँ दोनों तरफ तीन से भाग करेंगे। तीन एस को भाग किया तीन से, इधर भी जीरो है, जीरो को भाग किया तीन से, तीन से तीन भाग करने पर कट जाएगा, एक बचेगा और यहाँ बचेगा सिर्फ एस, क्योंकि तीन को भाग देंगे तीन से एक आएगा, तो एक की गुणा एस के साथ ऐसी रहेगी बराबर। जीरो को भाग दिया है तीन से, तो जीरो को किसी भी संख्या से भाग दें हमेशा जीरो ही आएगा, तो यहाँ पर एस का जो मान है वो हो जाएगा जीरो। अगला है दो क्यू बराबर छः, यहाँ पर चर क्यू के साथ दो गुणा में है, तो दोनों तरफ हम दो से भाग करेंगे ताकि हमारा दो यहाँ से हट जाए। दोनों तरफ दो से भाग करने पर भाग करेंगे तो दो क्यू भाग में दो यानी बटे दो बराबर छः बटे दो, दो से दो कट जाएगा, क्यू बराबर बचेगा छः को भाग दिया दो से दो तिया छः, तीन पे जाएगा तो क्यू का मान तीन हो जाएगा। बहुत ही सिंपल है। अगला है दो क्यू घटा छः बराबर ज़ीरो, यहाँ पर घटा में छः है और गुणा में दो है, तो पहले चरण में हम छः से छः को यहाँ से हटाएंगे, तो दोनों तरफ से छः, दोनों तरफ से छः जोड़ने पर या दोनों तरफ छः जोड़ने पर एक ही बात है, दोनों तरफ छः जोड़ने पर जोड़ेंगे, दो क्यू घटा छः में जोड़ दिया छः, इधर जीरो में भी छः जोड़ दिया, ये छः जमा का छः घटा का हट जाएगा, जीरो बचेगा। तो दो क्यू बराबर जीरो जमा छः की संख्या में जीरो जोड़ने से कोई फर्क नहीं पड़ता, छः का छः रहेगा। अब यहाँ से हमारे पास क्यू के साथ में दो है, दो को हटाने के लिए दोनों तरफ दो से, दोनों तरफ दो से भाग करने पर दो क्यू है, इसको हमने दो से भाग कर दिया, बराबर हो जाएगा छः बटे दो, छः को भी दो से भाग कर दिया, दो से दो कट जाएगा, यहाँ बचेगा सिर्फ क्यू बराबर छः को भाग देंगे दो से दो तिया छः, तो यहाँ से क्यू का जो मान है वो तीन आएगा और यही समीकरण का हल होगा। इसके बाद नेक्स्ट है दो क्यू जमा छः बराबर जीरो, यहाँ पर छः है जमा में और दो है गुणा में, तो हम क्या करेंगे, पहले दोनों तरफ से छः घटाने पर, क्योंकि छः यहाँ पर जमा में है तो हमें घटाना पड़ेगा, घटाएंगे दो क्यू जमा छः, इसमें से छः घटाएंगे, दाईं तरफ जीरो है उसमें से भी छः घटाएंगे, छः घटा छः ये जीरो आएगा, इधर बचेगा दो क्यू, इधर बचेगा घटा के छः। अब यहाँ पर दो को हटाना है, दो को हटाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, दोनों तरफ दो से भाग करेंगे, तो लिखेंगे यहाँ पर दोनों तरफ दो से भाग देने पर, तो दो क्यू को हमने भाग दिया दो से, इधर माइनस के छः घटा के छः इसको भी भाग दिया दो से, तो यहाँ से दो से दो कट जाएगा, यहाँ बचेगा सिर्फ क्यू बराबर छः बटा दो, घटा का निशान दो तिया छः, छः को भाग दिया दो से तीन आएगा, तो क्यू का मान आ जाएगा घटा के तीन। अगला है दो क्यू जमा छः बराबर बारह, दोनों तरफ से छः घटाने पर, क्योंकि यहाँ पर छः जोड़ में है, जमा है, घटाएंगे दो क्यू जमा छः में से घटा दिया छः, इधर दाएं पक्ष में बारह है, बारह में सिर्फ छः घटाएंगे, ये छः घटा छः जीरो आएगा, बचेगा दो क्यू, बारह में से छः गया बचेगा छः। अब यहाँ पर क्यू के साथ में दो है, उसको हटाने के लिए वही काम करना पड़ेगा, दोनों तरफ दो से भाग देने पर। तो अगले स्टेप में, अगले चरण में लिखेंगे दोनों तरफ दो से भाग देने पर भाग देंगे, दो क्यू भाग में दो बराबर छः भाग में दो, दो भाग में दो एक आएगा, यहाँ बचेगा सिर्फ क्यू बराबर छः को भाग दिया दो से, दो तिया छः, तो क्यू का मान हो जाएगा तीन, और ये इस समीकरण का हल होगा। तो ये हमारे प्यारे बच्चों प्रश्नावली ख़त्म होती है। अगर प्रश्नावली पसंद आई हो, वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक करना और सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।